आईवीएफ एक तरह की साइंटिफिक टेक्निक है जो बच्चे बनाने में मदद करती है और उसको हम यूट्रस में डाल करके कोशिश करते हैं कि इम्प्लांट हो जाए। पर आईवीएफ कभी भी सौ प्रतिशत नहीं है, उसको हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं बेसिकली। अब क्या होती है कि किस किस पॉइंट पे हम मेहनत कर सकते हैं। मेहनत करने की पॉइंट्स ये होती हैं कि आईवीएफ में क्या हो सकता है। सबसे फर्स्ट चीज़ है कि एग और स्पर्म, मीन जिनसे भ्रूण बना है, जो बीज हुआ, तो एग और स्पर्म में जब प्रॉब्लम होगी वो अच्छे एम्ब्रियोज नहीं बनाएंगे, उसकी वजह से आईवीएफ फेल हो सकता है, फर्स्ट कॉज। सेकेंड कॉज ये है कि जहां हम डाल रहे हैं उसको, मीन्स आप अगर बीज एक डाल रहे हो सॉइल में तो सॉइल ही बंजर है, सॉइल बंजर है मीन्स यूट्रस में इम्प्लांटेशन की पावर नहीं है, इसीलिए रिकरेंट फेलियर हो रहा है। सेकेंड कॉज हो गया आपका यूट्रस। थर्ड पॉइंट हुआ, आप उसको एक पेड़ से कोरिलेट करो। थर्ड पॉइंट हुआ, आप उस पेड़ को ग्रो करने के लिए क्या डालते हो, उसको आप देते हो रोज़ पानी देते हो, उसको खाद डालते हो, उसको सनरेज मिलते हैं, न्यूट्रिशन डालते हैं। तो सेम चीज़ यूट्रस के लिए है। वो क्या है, जो फीमेल की बॉडी में जो ब्लड जा रहा है, जो उसके एनवायरमेंटल कंडीशंस हैं, जो वो स्ट्रेस ले रही है, वो प्लस उसके जो मेडिकल कंडीशंस हैं और जो मेडिकेशंस वो खा रही है, ये सारे चीज़ें अगर वो टाइम पे कर रही है और सब कुछ नॉर्मल है तो वो भी एक कॉज है, अगर वो नहीं फॉलो कर रही है तो आईवीएफ फेल होने का। तो ये थ्री आप सोच लो मेजर कॉजेज हैं। फोर्थ कॉज है कि भाई कभी-कभी लैब में भी स्नैग होता है, डॉक्टर्स में प्रॉब्लम है, एम्ब्रियोलॉजिस्ट में प्रॉब्लम है, उसको भी हम रूल आउट नहीं कर सकते, हम सिर्फ एक तरफ से बात नहीं कर सकते हैं, तो वो भी एक प्रॉब्लम है। फिफ्थ कॉज है कि नॉन कंप्लायंट पेशेंट है, मीन्स पेशेंट ने कुछ बात ही नहीं सुनी, जो उसको फॉलो करने के लिए बोला गया वो नहीं सुनी। पर ये जो लास्ट के दो कॉजेज है ये बहुत कम होता है, बिकॉज कोई भी डॉक्टर नहीं चाहता है कि उसके पेशेंट का आईवीएफ फेल हो और कोई भी पेशेंट नहीं चाहता है कि मेरा आईवीएफ फेल हो, इसीलिए पेशेंट्स भी सारी कुछ टाइम टू टाइम फॉलो करते हैं। तो अब हम एक एक करके कॉजेज़ पे आते हैं। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, अगर एग की प्रॉब्लम होती है तो अगर आईवीएफ फेल हो जाता है तो सेकेंड टाइम हम कोशिश करते हैं उस एग को स्ट्रेंथन करके, वर्कअप करके फिर एग्स बनाने के लिए। बहुत बार ऐसा होता है कि पेशेंट के अंडे ही नहीं आते हैं, या अंडे आते हैं तो बहुत ख़राब क्वालिटी के एम्ब्रोज बनते हैं या एम्ब्रोज अरेस्ट हो जाते हैं लैब में। तो उस केस में भी ऐसा नहीं होता है कि सेकेंड टाइम फिर हम पेशेंट के एग से नहीं जाते हैं। ऐसे केसेस हमने भी किए हैं जब एम्प्टी फॉलिकल्स आए हैं या एम्ब्रोज अरेस्ट हुए हैं, लेकिन दोबारा जब पेशेंट के ही एग और स्पर्म से किया है तो वो आगे फिर से ग्रो किए हैं। तो उस केस में भी ज़रूरी है कि आप अपने आईवीएफ स्पेशलिस्ट से heart to heart means trust level पे टॉक होना चाहिए। वहाँ पे डॉक्टर्स के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो पेशेंट को सच बताएं और पेशेंट के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो उस चीज़ को खुले तौर पे, खुले माइंड से उस चीज़ को एक्सेप्ट करें। तो यहाँ पे ये चीज़ आती है। सेकंड, स्पर्म में टेस्ट हम करके देखते हैं कि क्या स्पर्म का डीएनए ठीक से ग्रो कर रहा है कि नहीं जब आईवीएफ फेल होता है। तो ये तो आपकी एम्ब्रियो को मजबूत करने की बात हो गई। और अगर हम एम्ब्रियोज मजबूत नहीं कर पाते हैं उस केस में पेशेंट को हम थर्ड पार्टी रिप्रोडक्शन मीन्स एक और किसी की सहायता, जैसे कि अगर आपका मान लीजिए आपका एक्सीडेंट हो जाता है सड़क पे, तो आप क्या करते हो, आपको ब्लड चढ़ता है तो आप थर्ड पार्टी किसी दूसरे की हेल्प ले रहे हो।
तो सेम चीज़ आईवीएफ में होता है, थर्ड पार्टी मीन्स हम किसी और का एग लेते हैं या किसी और का स्पर्म लेते हैं। लेकिन ये चीज़ जब भी की जाती है हमेशा इस पर पेशेंट की प्रॉपर साइन ली जाती है, पेशेंट को इन्फॉर्म किया जाता है। हम ऐसे लैब में एम्ब्रियो और एग एग और स्पर्म की इस तरह से मिक्सिंग नहीं कर सकते हैं। तो ये आपका फर्स्ट पॉइंट हुआ क्योर होने का। सेकेंड पॉइंट पे बात आती है आपके यूट्रस की। अगर यूट्रस में बहुत बार प्रॉब्लम हो रही है तो उसके कुछ कुछ टेक्निक्स हैं, कुछ मेडिसिन हैं, हम वो चेंज करने की कोशिश करते हैं। हम दूरबीन के द्वारा यूट्रस को रिकंस्ट्रक्ट करने की, फिर से उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं। अगर तब भी नहीं होता है सक्सेस तो हम पेशेंट को फिर सरोगेसी के लिए बोलते हैं। पर ये हम नहीं प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि इस दवा को हम खिला रहे हैं या हम हिस्टेरोस्कोपी कर रहे हैं तो इसमें आगे सक्सेस होगा कि नहीं। पर करने के बाद हम बेशक पेशेंट को बता सकते हैं हिस्टेरोस्कोपी करें या कुछ भी कि भाई अब तुम्हारा नहीं हो सकता, तुमको सरोगेट मदर लेनी पड़ेगी, मीन्स फिर से एक और हेल्प लेनी पड़ेगी आपको। तो ये दो चीज़ें। थर्ड चीज़ें जो स्ट्रेस फैक्टर्स होती हैं वो हम पेशेंट को बोलते हैं उससे अवॉइड करें, मेडिकेशंस टाइम पे खाएं, और जो मेडिकल कंडीशंस होती हैं बॉडी की, जैसे किसी को डायबिटीज़ है, बीपी है, तो वो सब चीज़ें पहले क्योर करके करें। फोर्थ चीज़ें क्या है, पेशेंट को हमेशा पता करके कराना चाहिए आईवीएफ कि वो किस सेंटर पे करा रहा है, डॉक्टर क्या है, डॉक्टर एक्सपीरियंस्ड है कि नहीं, जो एम्ब्रियोलॉजी की टीम है वो प्रॉपर है कि नहीं, लोग वहाँ पे उस लैब का प्रॉपर क्वालिटी कंट्रोल कर रहे हैं कि नहीं, सो that जो उनके बच्चे बन रहे हैं वहाँ पे भ्रूण निकल रहे हैं वो प्रॉपरली रखे जा रहे हैं कि नहीं, जो इंजेक्शन्स उनको लग रहे हैं वो किसी काम के हैं कि नहीं, कि वो अंडे ग्रो कर सकते हैं कि नहीं, बिकॉज अगर आपके अंडे ही नहीं मजबूत होंगे तो एम्ब्रियोज किस तरह के बनेंगे। तो ये सब चीज़ें पेशेंट को ध्यान रखनी चाहिए। जैसे कि पेशेंट अपना कहीं भी जाता है, कुछ भी चीज़ कराता है, आप अगर एक नॉर्मल शॉपिंग के लिए जाते हो तो आप सारे ब्रांड्स ढूंढते हो, टीवी एक खरीदने जाते हो नॉर्मली, तो वैसे ही आपका ये काम होता है कि डॉक्टर्स के बारे में पता करो, उनकी लैब के बारे में पता करो, वो क्या कर रहे हैं उनके लिए पता करो। एंड लास्ट चीज़ होती है पेशेंट को कि आप स्ट्रेस नहीं लो और जो भी चीज़ें आपके डॉक्टर ने आपको बोला है वो आप फॉलो करो। तो ये सब चीज़ें आप करोगे तो काफ़ी हद तक आपके फेलियर रेट्स कर्ब हो जाते हैं। लेकिन आईवीएफ ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही फुल प्रूफ है और हंड्रेड परसेंट सक्सेस देगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम उसको सिर्फ कर्ब कर सकते हैं और ट्राई कर सकते हैं। और कोशिश यही होती है कि किसी भी तरह से मीन्स खुद से थर्ड पार्टी रिप्रोडक्शन लेकर के या तमाम सर्जरीज करके पेशेंट को प्रेग्नेंट किया जाए।